नमस्कार किसान साथियों, मैं हूं आपका दोस्त दिलशाद। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Indian Kisan help में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे गेहूं की फसल में खरपतवार नियंत्रण के बारे में। हम किस खरपतवार नाशी का उपयोग करें जिससे हमें काफ़ी बेहतर रिजल्ट मिल सके और क्या सावधानियां रखनी चाहिए हमें। और बात करेंगे गेहूं की फसल में किस खरपतवार नाशी से कौन-कौन से खरपतवारों को नष्ट किया जा सकता है, डोज, प्राइस और सावधानियों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, साथ में बेल आइकन अवश्य प्रेस कर लें ऐसी खेती संबंधित जानकारी यूट्यूब पर सबसे पहले पाने के लिए। तो किसान साथियों, अब हम बात कर लेते हैं कि हमें गेहूं की फसल में खरपतवारों का नियंत्रण क्यों आवश्यक होता है। यदि हम खरपतवारों का नियंत्रण नहीं करते हैं तो उससे हमें क्या नुकसान होता है। तो दोस्तों, बात करें नुकसान की, यदि हम अपने गेहूं की फसल में खरपतवारों का नियंत्रण नहीं कर पाते हैं ठीक समय पर, तो ये खरपतवार हमारी फसल के साथ उगकर प्रतिस्पर्धा करके भूमि में मौजूद पोषक तत्वों को साथ में खींच लेते हैं, जिसके कारण पौधे को संपूर्ण पोषक तत्व नहीं मिल पाते हैं, जिससे पौधा कमज़ोर हो जाता है और ये फसल के साथ उगकर हमारी फसल में लगभग 30 से 40% की पैदावार में कमी कर देते हैं। इसलिए हमें खरपतवारों का नियंत्रण करना बहुत ही आवश्यक होता है। तो किसान साथियों, यदि आपकी गेहूं की फसल में चौड़ी पत्ती के खरपतवार जैसे कि जंगली मेथी, ट्री मटरी, बथुआ जंगली पालक, बथुआ कश्मीर, चौलाई जैसे खरपतवार आपके खेत में उग आए हैं तो उसके लिए आपको कार्फेंटाजोन इथाइल 40% डीएफ को यूज करना चाहिए। मार्केट में आपको नाबूद के नाम से आपको मार्केट में मिल जाएगा। बात करें इसके डोज की, तो 20 ग्राम नाबूद को आपको 200 लीटर पानी के साथ प्रति एकड़ की दर से स्प्रे कर देना है, जिससे आपके चौड़ी पत्ती के जितने भी खरपतवार होते हैं वो सब नष्ट हो जाते हैं इसी दवा से। और बात करें इसके प्राइस की, तो इसका 20 ग्राम का पैक आपको मार्केट में लगभग आपको ढाई सौ रुपये के समथिंग मिल जाएगा। और किसान साथियों, यदि आपके खेत में चौड़ी पत्ती के साथ साथ सकरी पत्ती के जैसे कि मंडूसी, जिसे कई जगह पे गेहूं का मामा के नाम से भी जाना जाता है, और प्याजी जैसे खरपतवार उगाए हैं आपके खेत में, तो उसके लिए आप क्लोडिनोफॉप प्रोपाजाइल को यूज कर सकते हैं, जो आपको मार्केट में क्रिस्टल कंपनी के अवतार के नाम से मिल जाएगा। बात करें इसके डोज की, तो आपको 100 ग्राम अवतार को 200 लीटर पानी के साथ प्रति एकड़ की दर से आपको स्प्रे कर देना है। इससे आपके सक्रिय पत्ती के जितने भी खरपतवार होते हैं वो सारे नष्ट हो जाते हैं। बात करें इसके प्राइस की, तो 100 ग्राम अवतार का पैक आपको मार्केट में लगभग 260 या 270 रुपये के समथिंग मार्केट में मिल जाएगा। और किसान साथियों, यदि आपके खेत में सक्रिय पत्ती और चौड़ी पत्ती के दोनों प्रकार के खरपतवार उग आए हैं तो उसके लिए आपको अवतार और नाबूद दोनों को साथ में मिक्स कर देना है और स्प्रे कर देना है।
जिससे आपके दोनों प्रकार के खरपतवार नष्ट हो जाएंगे। सावधानी की कि आपको क्या सावधानी रखनी है यदि आप इन खरपतवार नाशी का उपयोग करते हैं अपने गेहूं की फसल में, तो आपको यह बात अवश्य ध्यान रखनी चाहिए कि यदि आपकी गेहूं की फसल 30 से 35 दिन की हो गई है तभी आपको इन खरपतवार नाशी का उपयोग करना चाहिए। इससे पहले आपको अपने खेत में इन खरपतवार नाशी का उपयोग नहीं करना है और हमेशा आपको खरपतवार नाशी का उपयोग सिंचाई के बाद ही करना है। किसान साथियों, आज के इस वीडियो में हमने बताया गेहूं की फसल में खरपतवार नियंत्रण के बारे में। दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट के माध्यम से आप हमें ज़रूर बताएं। आपका यदि कोई भी क्वेश्चन या सुझाव है तो आप कमेंट में हमें पूछ सकते हैं और यदि आपको वीडियो यह पसंद आया हो तो आप अपना वीडियो, वीडियो को दोस्तों में शेयर कर सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।